Hi guys, welcome to maxupknowledge। दोस्तों आज हम जानेंगे कि क्या है tsunami, ये कैसे आती हैं। खास करके आज हम फोकस करेंगे 2004 की tsunami को, जो कि आज तक की सबसे बड़ी आपदाओं में से एक है, जिसने करोड़ों लोगों की जान ले ली और अरबों खरबों का नुकसान हुआ। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि क्या है tsunami और ये कैसे उत्पन्न होती है, कैसे इसका आगमन होता है tsunami का। तो दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं कि जो हमारी पृथ्वी है ये अलग-अलग खंडों से मिलकर बनी है। जैसा कि आप देखते होंगे कि अलग-अलग महाद्वीप हैं जो हमें ऊपर से मैप उप में दिखते हैं, प्रतीत होता है जैसे कि वो टुकड़ा हो गया है, एक दूसरे टूट के अलग हो गए हैं। तो उसी तरह और भी कई खंड होते हैं जो कि समुद्र के नीचे भी होते हैं। समुद्र के नीचे भी उसी तरह के खंड होते हैं। जैसे कि आप कह सकते हैं कि ऐसे महाद्वीप, ऐसे द्वीप जो समुद्र के नीचे डूब गए हैं, समुद्र के अंदर चले गए हैं। उसी तरह क्या होते हैं, समुद्र के नीचे जो पिंड द्वीप रहते हैं, वो पिंड खंड जो रहता है उसमें भी हलचल होती रहती है। ऐसे में अगर बात करें जो हमें मैप में दिखते हैं जो महाद्वीप द्वीप, वो आपस में एक दूसरे से टकराते भी हैं, कोई कोई तो कोई आपस में टूट के अलग होते हैं, तो कोई ऐसे ही अपनी सामान्यतः गति करते रहते हैं। जैसा कि हमने उसमें देखा था हिमालय की उत्पत्ति वाले वीडियो में कि कैसे ये पिंड आपस, ये खंड आपस में एक दूसरे से अलग होते हैं, कैसे आपस में टकराते हैं, तो उसकी डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा, आप वहां से चाहे तो देख सकते हैं। ठीक उसी तरह क्या होता है दोस्तों कि समुद्र के नीचे भी जो अलग-अलग कई खंड होते हैं, इनमें भी गति होती रहती है, इनमें भी हलचल होती रहती है। अब tsunami की जान लेते हैं क्यों आती है। इन्हीं जो समुद्र के नीचे के जो खंड होते हैं वो जब आपस में उनमें हलचल होती है तो उसी की वजह से उसके ऊपर का जो जल रहता है, यानी कि समुद्र का जो जल रहता है, उसमें भी हलचल हो जाती है। उन्हीं कारणों से कई फीट ऊंची जल की जो लहरें रहती हैं कई फीट ऊपर तक उठती हैं और वो इतनी तीव्र गति से उठती हैं कि वो तूफान का रूप ले लेती हैं और उससे ही वह आगे बढ़ती हुई तीव्र गति से जाती हैं और तबाही मचाती जाती हैं। तो ये था tsunami क्या है और tsunami कैसे उत्पन्न होती है। अब हम जान लेते हैं 2004 की tsunami में। दोस्तों tsunami कई बार आई है, लेकिन जो 2004 की tsunami थी वो अन्य tsunami से बहुत ही अलग थी। क्यों? क्योंकि इसमें कैजुअलिटी ज़्यादा हुई थी, इसका भयानक रूप था और इसमें अचानक से ये उत्पन्न हो गई थी। ये जगह भी इसकी जानेंगे कि कहाँ पे क्या-क्या कैजुअलिटी हुई हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप मैप में देख रहे हैं, इस समय मैं ये एशिया के कुछ भाग को मैंने दिखाया है, जहाँ पे मैंने साउथ ईस्ट एशिया को यहाँ पे दिखाया है। इसमें आप भारत को देख सकते हैं, म्यांमार देखेंगे, बांग्लादेश देखेंगे, इंडोनेशिया देखेंगे, भारत का अंडमान निकोबार द्वीप समूह देखेंगे, श्रीलंका देखेंगे, इधर थाईलैंड देखेंगे।
इन्हीं सब देशों में ज़्यादा कैजुअलिटी हुई थी। हुआ क्या था दोस्तों कि जब भारतीय प्लेट और म्यांमार प्लेट, जैसा कि मैंने बताया समुद्र के नीचे भी कई तरह की प्लेट होती हैं, ठीक उसी तरह भारतीय प्लेट और म्यांमार प्लेट नाम है इनका, ये दोनों आपस में जब इनमें हलचल हुई तो जब हलचल होने की वजह से इनके ऊपर का जो जल था उसमें भी हलचल शुरू हो गई। उसी के हलचल होने की वजह से इंडोनेशिया, ये देख रहे हैं आप, इंडोनेशिया के पास में ही क्या हुआ, यहाँ पर भूकंप आ गया। अब भूकंप कैसे आ गया? जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी कोई हलचल होती है पृथ्वी के अंदर हो या बाहर हो, जैसे या ज्वालामुखी आती है तब पर भी भूकंप आ जाता है, या कोई प्लेट एक दूसरे से टूट के अलग होती है किसी भी कारण से, तो उसमें भी क्या होता है, भूकंप आ जाता है। तो ठीक यही कारण जब भारत और म्यांमार प्लेट आपस में टकराए तो उससे क्या हुआ कि इसके पास की जो रिएक्टर से नापा गया था तो इसके यहाँ पर नौ दशमलव से भी ज़्यादा तीव्रता का भूकंप आ गया। उसी भूकंप आने की वजह से हिंद महासागर, ये हिंद महासागर आप देख रहे हैं, हिंद महासागर में दोस्तों इतनी तेज लहरें उठने लगी कि लगभग 20 फीट ऊंची लहरें उठी। 20 फीट ऊंची कहाँ से? समुद्र तट से जो नापी गई थी, 20 फीट इसकी लगभग ऊंचाई लहरों की उठ के गई थी। वहाँ से उसमें लहर उत्पन्न हो गई और वो लहर तेज़ी से इस दिशा में तेज़ी से आगे बढ़ने लगी और जैसे जैसे जिस जिस एरिया में बढ़ती गई उसे अपने चपेट में लेती गई। हुआ क्या दोस्तों कि ठीक जब यहाँ पर अचानक से लहरें उठने लगी, इसका कोई पहले से अनुमान नहीं लगाया जा सका था। जैसा कि हम जानते हैं कि उस समय इतनी टेक्नोलॉजी भी नहीं थी कि इसका पहले से अनुमान लगाया जा सके। हालांकि अगर ऐसी स्थिति आज भी अगर बन जाती है तो इसका आसानी से पता लगा पाना बहुत ही नामुमकिन है। तो यहाँ पर क्या हुआ था दोस्तों, तारीख थी 26 दिसंबर 2004, यानी कि 2004 का आखिरी महीने का 26वां दिन था। उस समय जैसा कि आप जानते हैं आखिरी महीना है और 26वां दिन है, तो लोग क्रिसमस की भी खुशियाँ मना रहे थे, साथ में नए साल की भी खुशियाँ मना रहे थे। तो इसलिए लोग छुट्टियों, छुट्टी मनाने के लिए आ, आ, गए थे। जो तटवर्ती एरिया है, जैसे कि आप देख रहे हैं ये सब ज़्यादातर इधर तटवर्ती एरिया है, तो लोग यहाँ घूमने के लिए गए थे। आ, दूसरे देश से भी आए थे, फॉरेनर भी थे उसमें, तो कुछ उसी देश के लोग ही थे, घूमने गए थे अपने फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ। तो इस तरह से वहाँ पर संख्या लोगों की उस समय ज़्यादा थी और उसी समय ये tsunami आ गई। अब इससे कैजुअलिटी इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि जिसका सोच पाना भी बहुत मुश्किल था। और इसको अगर ध्यान से देखा जाए तो इतना भयानक स्थिति यहाँ पर थी, जैसा कि अभी हम देखेंगे कि क्या-क्या कैजुअलिटी हुई थी, कैसे कैसे हुई थी, सब, सब जानेंगे। तो यहाँ पर क्या हुआ था, सबसे ज़्यादा इंडोनेशिया, जो कि आप देख रहे हैं इंडोनेशिया ये है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा कैजुअलिटी हुई थी।
अगर लोगों की संख्या की बात करें, मौत की संख्या की बात करें, घर जो लोगों का था वो कितना बर्बाद हुआ, इसके बाद पेड़ पौधे, पशु पक्षी, जीव जंतु जितने भी थे सब मतलब नष्ट हो गए। वहाँ पर आप कह सकते हैं कि वहाँ की आर्थिक स्थिति भी एक तरह से बहुत ख़राब हो गई थी। कैसे? क्योंकि उसके बाद भरपाई की गई न जाने कितने अरबों खरबों की। तो इस तरह से यहाँ पर पहले सबसे पहले इंडोनेशिया हो गया, फिर इसी तरह श्रीलंका में भी था, ये हिंद महासागर से भी लगा इधर, तो श्रीलंका में भी बहुत ज़्यादा कैजुअलिटी हुई। इसके बाद थाईलैंड हो गया, यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा मात्रा में कैजुअलिटी हुई। फिर म्यांमार है, बांग्लादेश तक असर पहुँचा था। भारत के जो दक्षिणी भाग है यहाँ पर ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। इतना तक ही नहीं था, ये आगे मेडागास्कर तक और आगे इधर आप जाएंगे तो जो अरब के देश थे वहाँ तक भी इसका असर पहुँचा था। तो भारत की अगर बात करें तो भारत का जो आप देख रहे हैं दक्षिणी भाग, यहाँ पर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल, इस वाले क्षेत्रों में जो कि तटवर्ती एरिया है, तो वहाँ पर ज़्यादा इसका असर पड़ा था। और उ-, उसी एरिया में लोग ज़्यादातर अपनी हॉलीडे पे वहाँ पे लोग गए थे, तो इसी वजह से ज़्यादा नुकसान हुआ। वैसे भी अगर हम बात करें जो तटवर्ती एरिया तक ही नहीं, ये सुनामी की जो लहरें थी केवल तटवर्ती तट तक ही नहीं थी, क्योंकि ये जहाँ तक समुद्र का मतलब निर्धारित है कि यहाँ तक समुद्र की लहरें जाएंगी, उससे ज़्यादा तक ये कई रिहायशी इलाकों में भी ये प्रवेश कर गई थी, जिस वजह से इसका नुकसान का भी अनुमान लगा पाना बहुत मुश्किल था उस समय। तो यहाँ पर क्या हुआ था, जो तमिलनाडु है और आंध्र प्रदेश, यहाँ पर चेन्नई और पुडुचेरी, ये सब इलाके में ज़्यादा नुकसान हुआ। अभी हम देखेंगे कि कौन कितनी, किस देश में कितनी मौतें हुई, कितनी क्या नुकसान हुआ, ये सब बातें जानेंगे। तो चलिए देखते हैं दोस्तों। इसमें अगर टोटल जो मौतें की बात करें तो 2,26,000 लोगों की मौत हुई इस सुनामी लहर की वजह से। तो अब सोचिए कि इतने ही इलाके में ये ऐसा हुआ। अब भारत के अलावा 13 देश इससे प्रभावित थे, तो इस वजह से कुल मिलाकर अगर बात करें तो 2,26,000 लोगों की इसमें मौत हुई थी। इसके बाद अगर बात करें तो 4,70,000 जो थे घर जो थे वो बर्बाद हो गए, यानी कि तबाह हो गए घर। अब इतनी तेज़ गति के साथ कोई 20 फीट ऊंची, न जाने कितनी, इससे भी ज़्यादा ज़्यादा ऊंची ऊंची फीट ऊंची जो लहरें उठ रही थी, तो वो उसमें घर कहाँ बचेगा। इसके बाद अगर बात करें 18 लाख लोग बेघर हो गए थे। इसके बाद 50,000 से ज़्यादा लोग लापता हुए थे। अब उस समय ये पता चला, अच्छा अब देखिए वहाँ की स्थिति क्या थी। जब यहाँ पर पता चला कि तो लोग अपनी तटवर्ती एरिया में थे, तो वहाँ पे देखे कि बहुत ऊंची ऊंची लहरें उठ रही हैं। तो जैसे अगर जितना समय लगा पता लगाने में, लगता है जितना पता लगाने में, उतने समय में न जाने कितने आगे तक बढ़ गया था। डेढ़ ही दो घंटे में ये अंडमान निकोबार से भारत पहुंच गया था। हुआ क्या था दोस्तों, जो अंडमान निकोबार में एक है त्रिंकेट द्वीप, आप नाम सुनिएगा, अगर आप सर्च भी करेंगे तो त्रिंकेट द्वीप आएगा, कुछ इस एरिया में है, तब जो अंडमान निकोबार का आउट साइड जब जब जाएंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे त्रिंकेट द्वीप है। इतना ज़्यादा इसका प्रभाव पड़ रहा था तो त्रिंकेट द्वीप बीच में से टूट कर अलग हो गया सुनामी के कारण। 2004 की जो सुनामी थी उसी के कारण ये त्रिंकेट द्वीप टूट के अलग हो गया। लगभग दो से ढाई घंटा बस लगा था, ये यहाँ दक्षिण भारत तक पहुँच गया था। साथ में श्रीलंका भी इसने उसी समय के आसपास ये पहुँचा था। अगर बात करें भारत की मौतें के बाद तो लगभग भारत में 16,280 लोगों की मौत हुई। अब सोचिए कि यहाँ की बात हम छोड़ रहे हैं, जो छोड़ दे रहे हैं, जो कि इधर ही से भूकंप उठा था, यहीं से सुनामी भी आई थी इसी दिशा से, तो भारत तक जो कि पहुंची थी, इसकी गति भी हो सकता था कुछ कम हो जाए, लेकिन 16,280 लोगों की यहाँ पर भारत में केवल मौत हुई थी। इसके अलावा श्रीलंका की बात करें, ठीक है, इसके बगल में श्रीलंका में हुई थी 35,322 मौतें। श्रीलंका की स्थिति ये हो गई। इसके बाद थाईलैंड, थाईलैंड आप देख रहे हैं यहाँ पर था थाईलैंड, ठीक इसी के पास ये भी था थाईलैंड भी। तो थाईलैंड में क्या हुआ था, 8,212 लोगों की मौत हुई थी। हालांकि इन इन तीनों लोगों के अपेक्षा कम थी अभी तक जैसा कि हमने देखा। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया में बहुत ज़्यादा हुई थी। इंडोनेशिया में एक लाख पैंसठ हज़ार नौ सौ पैंतालीस लोगों की मौत हुई। तो जाहिर सी बात है इन पास में इसके भूकंप भी उठा था और वहीं से सुनामी की भी स्थिति उत्पन्न हुई थी, तो वहाँ पर ज़्यादा लोगों की मौत हुई। अच्छा, जब ऐसी स्थिति हो जाती है, आप सुनते हैं कोई आपदा आ जाती है तो ज़्यादा नुकसान हो जाता है, तो उसके लिए सरकार क्या करती है, भरपाई करती है या उसकी लागत उसे फिर मेंटेन करने में वहाँ की कंडीशन को तो कुछ लागत लगती है, तो उसकी भी देख लेते हैं। तो भारत में एक खरब तिरसठ अरब अस्सी करोड़ रुपए की यहाँ भरपाई हुई थी। आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप जो मैं ये डेटा बता रहा हूँ, आप एक पेन और पेपर लेके साथ में बैठिए और उसमें आप नोट करते चलिए, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको एक इसमें डेटा भी है कि इसमें किस में ज़्यादा कैजुअलिटी हुई थी, कहाँ पर कौन-कौन सा एरिया था, लोकेशन था। अगर हो सके तो आप एक एटलस या ग्लोबो या कोई मैप लेके आप पास में बैठिए वर्ल्ड का, और उससे आप अच्छे से समझते जाइए। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ जाएगी। <clears throat> तो अपने टॉपिक पे चलते हैं। यहाँ पे क्या हुआ था, भारत की बात करते हैं। भारत में एक खरब तिरसठ अरब अस्सी करोड़ रुपए की जो की गई थी भरपाई की गई थी। इसके अलावा श्रीलंका में, श्रीलंका में चौरानवे अरब पचास करोड़ रुपए की भरपाई। फिर इंडोनेशिया, इंडोनेशिया में जैसे मौतें ज़्यादा हुई थी तो वहाँ नुकसान ज़्यादा, तो वहाँ की भरपाई भी ज़्यादा थी। तो दो खरब तिरासी अरब पचास करोड़, लगभग पचास करोड़ रुपए यहाँ पर भरपाई की गई थी। इसके अलावा थाईलैंड की बात करते हैं, थाईलैंड में एक खरब साठ करोड़ रुपए खर्च किए थे। इसके अलावा जो देश थे, कई देश थे, जैसे कि मेडागास्कर तक पहुंचा था, अरब के देशों तक इसका असर पहुंचा था, और बांग्लादेश भी था, म्यांमार था, इन सब देशों में भी इसका असर पहुंचा था, मौतें हुई थी, आ, लोगों का घर तबाह हो गया था, पेड़ पौधे थे, पशु पक्षी थे, इस तरह से कई थी। इससे मुझे एक बात याद आती है, आप अगर कभी ह्यूमन ज्योग्राफी पढ़े होंगे तो ह्यूमन ज्योग्राफी में आप ये देखे होंगे कि उसमें बीसवीं शताब्दी के बाद से, यानी कि आप कह सकते हैं उसमें बीसवीं शताब्दी के बाद से ह्यूमन ज्योग्राफी आ गई थी। तो उसमें एक बात कही गई है, निश्चयवाद, संभववाद, प्रसंभववाद। तो इसमें ये बोला गया है कि इस एक थ्योरी ये है कि जिसमें विद्वानों का कहना है कि जो प्रकृति है वो मानव से ज़्यादा शक्तिशाली है। तो फिर दूसरे में बोला गया है कि नहीं, मानव शक्तिशाली है, या फिर दूसरे में बोला गया है कि दोनों लगभग बराबर हैं। हाँ, इसी तरह उन दोनों में तुलना की गई है, संबंध बताया गया है पर्यावरण और मानव के बीच में। तो उसमें बताया गया जो उसमें कि मानव शक्तिशाली है, तो किसी में बताया गया पर्यावरण शक्तिशाली है। तो मैं तो इस उदाहरण से अगर बात करें तो 2004 की सुनामी की बात करें तो मेरा मानना है कि पर्यावरण के आगे तो कोई नहीं टिक सकता। तो इस वजह से ये सिद्धांत ठीक है कि पर्यावरण ही शक्तिशाली है, वो चाहे तो इंसान को या जो इंसान के आविष्कार हैं उन्हें भी कभी भी नष्ट कर सकती है, बस वो करती नहीं है। तो कभी-कभी जब भी कर देती है तो ज़्यादा कर देती है, फिर वो इंसान उसे रोक नहीं सकता है। तो ये सब बातें हैं जो कि 2004 की, जो 26 दिसंबर 2004 को ये सब घटित हुआ, कितनी नुकसान हुए, ये सब घटनाएं घटित हुई। इसके अलावा एक चीज़ और देखते हैं, भारत में बंगलौर है और एक तिरुवनंतपुरम। भारत के जैसे आप जानते हैं दक्षिण भारत के एरिया में आता है। दक्षिण भारत में यहाँ ज़्यादातर सुनामी का असर हमें देखने को मिला था। तो जब यहाँ पर ज़्यादा इसका असर पड़ा तो जो कई ऐसे देश थे, कई ऐसे महाद्वीप थे, कई ऐसे द्वीप थे जो कि अपने स्थान से हट गए। अगर हम वर्तमान समय की बात करें तो जो तिरुवनंतपुरम है और बंगलौर है, ये क्या हुआ कि पूरब की तरफ खिसक गया, ठीक यही सुनामी की वजह से। कई ऐसे द्वीप हैं, महाद्वीप जो खिसक गए। तो जो वर्तमान समय में है जीपीएस के आधार पे जो तिरुवनंतपुरम है ये लगभग आपका 25 मिलीमीटर ये है पूरब की तरफ खिसका। बंगलौर ये लगभग 16 मिलीमीटर पूरब की तरफ खिसका। इसी तरह कई जानते हैं आप, जैसे मैंने ट्रिंकेट आइसलैंड था ये अंडमान निकोबार के पास का, तो वो भी दो भागों में बट गया। इसी तरह कई ऐसे थे, और ये तो जो ऊपर से हमें दिखते हैं केवल उनमें ऐसे हुआ था, समुद्र के नीचे भी हैं तो उनमें भी बहुत ही परिवर्तन आया उनकी स्थिति में। इतना ही नहीं, हम सुनामी इतनी ज़्यादा ताकतवर थी 2004 वाली कि ये पृथ्वी की गति में भी परिवर्तन कर दी।
इसके अलावा जो अपनी धुरी पे पृथ्वी घूमती है उसकी स्थिति में भी चेंजिंग लाती ये tsunami जो 2004 में आई थी। तो जो tsunami शब्द है ये जो है कि जापानी शब्द है, जिसका मतलब दो शब्दों से मिलकर बना है, सु और नामी। सु का मतलब होता है कि समुद्र तट, या आप कह सकते हैं बंदरगाह, कहीं कहीं आप इसे बंदरगाह देखेंगे तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। सु का मतलब है कि समुद्र का तट और नामी का मतलब है तूफान। तो इसी से मिलकर ये tsunami बना है। और ये एक तरह का तूफान होता है जो कि समुद्री लहरें होती हैं जो कि तूफान का रूप ले लेती हैं। तो आई होप कि आपको ये tsunami 2004 की खास करके ये tsunami अच्छे से समझ में आई होगी। और हो सकता है कि आप इसके बारे में कभी देखे हों या आप उस समय रहे हों, आप इसे नज़दीक से देखे हों, तो आपको पता होगा कि कितनी बड़ी कैजुअलिटी हुई थी। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी समझ में आई, क्या थी tsunami, कैसे आई, 2004 की क्या थी tsunami. और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, थैंक यू।